ICSI June 2023 exam results. तो फाइनली जो आपका रिजल्ट है जिसका आपको वेट था इतने टाइम से, अगस्त ट्वेंटी फिफ्थ को वो आ चुका है। आपका रिजल्ट्स आर आउट, आप चेक कर सकते हो। मोस्ट प्रोबेबली हर किसी ने अब तक तो चेक कर ही लिया होगा ऑफकोर्स। तो फाइनली रिजल्ट्स आ चुके हैं, बहुत सारे लोग ने एग्जाम्स क्लियर कर लिया है, बट क्योंकि ये एक प्रोफेशनल एग्जाम है तो बहुत सारे स्टूडेंट्स, मैक्सिमम स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका unfortunately for some reason exam clear नहीं हो पाया है। तो आज ये video में हम रिजल्ट्स के बारे में ही बात करेंगे और रिजल्ट्स को आके ऑलरेडी दो दिन हो चुका है, बट मैंने तुरंत video अपलोड नहीं किया क्योंकि ऑलरेडी आपको पता होगा जब से ये रिजल्ट आया है तो आते ही कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो गया कि फाइव परसेंट जो पासिंग परसेंटेज है वो है, या फिर कुछ 29 मार्क्स बहुत सारे लोगों का आ रहे हैं, और भी बहुत सारी कंट्रोवर्सी ऑलरेडी रिजल्ट आई वैसे ही स्टार्ट हो गई। तो मैंने बोला कि आपके इमोशंस को थोड़ा सेटल होने देता हूँ, क्योंकि क्या होता है कि जब भी ऐसे कोई प्रोफेशनल एग्जाम में मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स का क्लियर नहीं होता तो उनके अंदर भी काफ़ी गुस्सा होता है, डिसअपॉइंटमेंट होता है, और तभी राइट फ्रेम ऑफ माइंड नहीं होता है कि मतलब हम कुछ अच्छे से डिसाइड कर सके या सोच सके। इसीलिए मैंने सोचा ऑलरेडी इतना कंट्रोवर्सी चल रहा है तो दो तीन दिन का गैप लेते हैं, उसके बाद video अपलोड करते हैं ताकि तब तक सबके इमोशन सेटल डाउन हो जाए और फिर वो प्रैक्टिकली सोच सके। और मैं ये video में अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताऊंगा कि क्या है मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये रिजल्ट्स को लेके। रिजल्ट्स में फेल देखने के बाद ऑब्वियसली आपको बहुत ज़्यादा डिमोटिवेटेड फील हो रहा होगा, क्योंकि इतने सारे एक्सपेक्टेशन थे आपका खुद से, आपके पेरेंट्स के एक्सपेक्टेशन थे, प्लस इतने सेक्रीफाइसेस थे, इतनी पढ़ाई की थी, और अगर किसी को पहले अटैम्प्ट लगाया तो वो ऑलरेडी मल्टीपल बार वही बुक्स, वही आंसर, वही सिलेबस पढ़ चुका है, तो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट होता है और काफ़ी यूजुअल भी है, क्योंकि अगर कितना एफर्ट्स आपने डाला है कोई भी एक चीज़ में, इतनी मेहनत की है, इतने सेक्रीफाइसेस किए, तो हर किसी को एक्सपेक्टेशन होगी कि मेरा हो जाए क्लियर। ऑल्दो प्रोफेशनल एग्जाम है तो हर किसी का नहीं होता, बट एक्सपेक्टेशन सबकी यही होती है कि पासिंग परसेंटेज कितना भी कम हो मेरा इसमें क्लियर हो जाए, क्योंकि इतना एफर्ट्स मैंने डाला, इतना हार्डवर्क मैंने किया है। और फेल होने के बाद बहुत सारी चीज़ें माइंड में आती है, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, बट जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है पहले मैं वो डिस्कस कर लेता हूँ। सबसे ज़्यादा लोगों को यही है कि अटैम्प्ट लग गया मतलब अब ख़त्म, अब मुझे जॉब नहीं मिलेगा, ट्रेनिंग नहीं मिलेगा, क्योंकि जो फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करता है या फिर जिसको रैंक आता है उसी को जॉब मिलता है, उसी को ट्रेनिंग मिलता है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरा जो एक्सपीरियंस है two point five to three years का अप्रॉक्सीमेटली ट्रेनिंग और उसके बाद ई वाई और उसके बाद जो मेरा अभी अभी का ऑर्गेनाइजेशन है उसमें मैं आपको बताता हूँ कि लिटरली मतलब मैं कोई कंपनी का नाम नहीं ले सकता, जहाँ पे भी मैंने काम किया है वहाँ पे हार्डली लिमिटेड जो मतलब जिनको आप फिंगर्स पे काउंट कर सके हो ऐसे लोगों को छोड़ के सभी को अटैम्प्ट लगे हुए हैं। आज वो हेड company secretary है, आज वो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है, अगर बिग फोर की बात करूँ तो वो डायरेक्टर है, जिनको अटैम्प्ट लगे हुए हैं वो, और ऐसा भी नहीं एक अटैम्प्ट, तीन चार अटैम्प्ट लगे उनको, और आज वो अर्न कर रहे हैं थ्री करोड़, फोर करोड़, वन करोड़, टू करोड़। मैं किसी का नाम नहीं ले सकता हूँ क्योंकि ये सारा डिटेल्स पब्लिक डोमेन में ऑलरेडी अवेलेबल है, तो आप खुद जाके चेक कर सकते हो, मुझे नाम लेने का जरूरत नहीं है। आप जाके कोई भी कंपनी का एनुअल रिपोर्ट ओपन कर लो, उसमें आपको CS का सैलरी दिखेगा और फिर आप चेक कर लेना कि उनको अटेम्प्ट लगे थे कि नहीं। तो ऐसा कुछ नहीं कि आपको अटेम्प्ट लग गया तो आपको जॉब नहीं मिलेगा। और जॉब से ज़्यादा लोगों को ट्रेनिंग का टेंशन है, क्योंकि इमीडिएटली पहले तो उनको ट्रेनिंग स्टार्ट करना है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको लिस्टेड कंपनी से ट्रेनिंग करना था और अब उनके मैसेजेस आ रहे हैं कि अटेम्प्ट लग गया मतलब अब मुझे लिस्टेड कंपनी तो नहीं मिलेगा, कोई फर्म में जाना पड़ेगा, जबकि उनको जाना था लिस्टेड कंपनी में। तो आप लॉजिकली सोचो कि लास्ट तीन चार अटेम्प्ट का अगर आप एनालाइज करोगे जो मेरिट लिस्ट है उसमें जो रैंकर्स होते हैं वो हार्डली 10 से 15 होते हैं। मैं अप्रॉक्सीमेट नंबर बता रहा हूँ, एग्जैक्ट नहीं पता मुझे, 10 से 15 होते हैं। तो आप सोचो कि वो 10-15 को ही ट्रेनिंग लगती है क्या? लिस्टेड कंपनी इतनी सारी है, निफ्टी 100, निफ्टी 500, उसके आगे भी इतनी सारी लिस्टेड कंपनीज है। तो आप सोच के देखो कि क्या वो 10-15 लोग जिसको रैंक आता है उन्हीं को लगता है लिस्टेड कंपनीज में ट्रेनिंग, या फिर जो 100-200 लोग पास हुए होंगे all three groups first attempt में उन्हीं को लगता है, या ऐसा नहीं होता है। मैंने पर्सनली जहाँ पे काम किया है वहाँ पे अगेन जैसे मैंने एम्प्लॉयमेंट का बताया, फिंगर टिप्स पे मैं काउंट करके बता सकता हूँ 2-3 ट्रेनी जिनका फर्स्ट अटैम्प्ट में क्लियर हुआ है, बाकी सभी का इंटरव्यू बेसिस पे सिलेक्शन होता है। तो आप अपने दिमाग से ये तो निकाल दो कि आपको एक अटैम्प्ट लग गया या फिर मल्टीपल अटैम्प्ट लग गया तो आपको अब ट्रेनिंग नहीं मिलेगा लिस्टेड कंपनी में या फिर कहीं पे भी। ये था फर्स्ट। और सेकंड, अभी क्या हो रहा है, स्पेशली ये वाले टर्म के रिजल्ट्स के बाद किसी का भी ध्यान रिजल्ट्स को एक्सेप्ट करके वापस पढ़ाई करने पे नहीं है। हर किसी का ध्यान उसी पे कि 5% रिजल्ट आया है, 29 मार्क्स आए। अब ये जो 5% रिजल्ट आया है उसके ऊपर मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा ये video में, क्योंकि इतने सारे video ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। आपने मुझे इतने, आप लोगों ने इतने सारे प्रोफेसर के video शेयर किए कि देखो ये क्या बोल रहे हैं कि CS में बच्चों को पास नहीं कर रहे तो हम छोड़ देना चाहिए, क्योंकि अगर इतने ही कम स्टूडेंट्स पास होंगे तो हमारा नंबर कब आएगा। तो इतने सारे ऑलरेडी video बन चुके हैं, बट सरप्राइजिंगली एक भी video में प्रैक्टिकली एक्सप्लेन नहीं किया है कि वो 5% क्यों आया है। मतलब आप खुद सोच के देखो, icsi इतना बड़ा प्रोफेशनल बॉडी, आपको क्या लगता है ऐसे ही icsi के प्रेसिडेंट को एक दिन इच्छा हुई होगी कि इस बार मैं ज़्यादा बच्चों को फेल करता हूँ, इस बार मैं कम बच्चों को पास करता हूँ, पासिंग परसेंटेज नीचे लाता हूँ? ऐसा नहीं होता है प्रोफेशनल बॉडीज़ में। यहाँ पे एक रीज़न होता है, मतलब अगर कोई पासिंग परसेंटेज कम आया तो उसका एक लॉजिक होगा, रीज़न होगा, पूरा प्रैक्टिकल बैकग्राउंड होगा, जो सरप्राइजिंगली किसी ने भी बताया नहीं है कोई भी वीडियोस में। ऐसे स्टूडेंट काफ़ी यूजुअल है कि आप डिसअपॉइंटेड हो, बट इसका मतलब ये नहीं कि icsi गलत है या आप सही हो या फिर आप गलत हो icsi सही है। यहाँ पे सही गलत की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे सिंपल बात हो रही है, मैं कोई किसी को फेवर नहीं कर रहा। यहाँ पे सिंपल बात हो रही है कि जो फाइव परसेंटेज आया है जिसको सब क्रिटिसाइज कर रहे हैं उसका एक लॉजिक है, उसका एक प्रैक्टिकल बैकग्राउंड है, मतलब उसका एक पर्पस है कि क्यों वो फाइव परसेंटेज आया। ऐसे रैंडमली कोई भी डिसाइड नहीं कर सकता कि icsi के प्रेसिडेंट को कम परसेंटेज लाना है, इस साल कम बच्चों को पास करना है, ऐसा नहीं होता। इसका एक प्रॉपर तरीका होता है। तो अगर आप चाहते हो कि मैं वो टॉपिक पे एक डिटेल video अलग से बनाऊं तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। अगर आप में से बहुत लोगों को जानना होगा उसके बारे में तो मैं आपको अच्छे से बताऊंगा प्रैक्टिकली कि क्यों ऐसा होता है कि कोई अटेम्प्ट में परसेंटेज कम आता है, कोई अटेम्प्ट में वो वापस बढ़ जाता है। तो इसका एक रीज़न होता है, ये ऐसे रैंडमली कैलकुलेट नहीं होता है। ये video में मैं आपको बता नहीं सकता क्योंकि वो एक अलग टॉपिक है और ये video का पूरा मेन पर्पस फिर डाइवर्ट हो जाएगा। अब नेगेटिव रिजल्ट देखने के बाद आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप डिप्रेशन में जाओ, CS की बुराई करो, या फिर आप क्रिटिसाइज़ करो इंस्टीट्यूट को और बोलो कि यहाँ पे तो बच्चे ही पास नहीं हो रहे तो मेरी गलती नहीं है, सब लोग फेल हो रहे हैं तो मैं भी फेल हो रहा हूँ, मैं भी छोड़ देता हूँ CS कोर्स। या फिर सेकंड ऑप्शन है आपके पास, अच्छे से पढ़ाई करो, प्रॉपर प्लान बनाओ और एक स्ट्रॉन्ग कमबैक करो दिसंबर एग्जाम्स में। अगर आप ये video देख रहे हो तो मोस्ट प्रोबेबली आप सेकंड वाले कैटेगरी में आते हो, क्योंकि जिसको छोड़ना होता अभी तक ऑलरेडी उसने इतना क्रिटिसाइज़ कर लिया होगा इंस्टीट्यूट को, प्रोफेसर को और ना जाने किसको, और CS छोड़ दिया होता। बट अगर आप ये video देख रहे हो तो I am sure आपको खुद पे अभी भी कॉन्फिडेंस है कि मैं वापस कमबैक कर सकता हूँ और एग्जाम क्लियर कर सकता हूँ।
और कम बैक करने के लिए सबसे पहली चीज़ आपको मूव ऑन करना है, मतलब एक्सेप्ट कर लो कि जो हुआ है अनफॉर्चुनेटली आपका एग्जाम क्लियर नहीं हुआ होगा, कुछ रीज़न होगा उसके पीछे, आगे बात करेंगे उसके बारे में, बट उसको एक्सेप्ट कर लो और उससे मूव ऑन करो। ऑल्दो I know कि बहुत सारे लोग मेल लिख रहे हैं icsi को, प्रेसिडेंट को मेल लिख रहे हैं, तो आई डोंट थिंक, आप प्रैक्टिकली सोच के देखो आपका रिजल्ट उसमें फेल से पास नहीं होने वाला है। हो सकता है अगले अटैम्प्ट में कुछ चेंजेस आ जाए, वी नेवर नो कि क्या हो सकता है। तो अगले अटैम्प्ट का छोड़ दो, इस बार अगर आपका फेल आ चुका है तो वो फेल से पास नहीं होने वाला, वो आपको भी पता है, काफ़ी लॉजिकल है। तो आप एक्सेप्ट कर लो कि वो जो फेल आया है वो इस बार वो चेंज नहीं होगा। दिसंबर अटैम्प्ट में वो चेंज हो सकता है, हो सकता है icsi कुछ चेंजेस लाए, हो सकता है कुछ बेटर चेकिंग हो, हो सकता है कुछ और इंप्रूवमेंट हो पूरे स्ट्रक्चर में, बट वो अब नहीं होगा क्योंकि इस बार का रिजल्ट आ चुका है। तो इस बार का जो रिजल्ट आ चुका है उसको एक्सेप्ट करो, ये भरोसे पे मत रहो कि कोई प्रोफेसर मेल लिखेगा प्रेसिडेंट को, सब स्टूडेंट्स मिलके मेल लिखेंगे प्रेसिडेंट को और फिर प्रेसिडेंट आके जिसका फेल रिजल्ट है उसको पास कर देगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। तो बेस्ट यही रहेगा कि जितना जल्दी आप एक्सेप्ट कर लो जो भी आपका रिजल्ट आया है वो। जो सेकेंड चीज़ आपको करना है वो ये है कि आप मिस्टेक आइडेंटिफाई करो कि क्यों क्लियर नहीं हुआ। बहुत सारे मिस्टेक्स हो सकते हैं, हो सकता है आपने हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवर नहीं किया, हो सकता है आपने मॉड्यूल से नहीं पढ़ा था, कोई प्रोफेसर के नोट से पढ़ा था, हो सकता है आपने एडिक्वेट रिवीजन नहीं किया, हो सकता है आपने एडिक्वेट राइटिंग प्रैक्टिस नहीं किया, हो सकता है कि आपने जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर थे वो सॉल्व नहीं किए थे। बहुत सारे रीजन हो सकता है, अभी ये video में हम सारे रीजन नहीं डिस्कस कर रहे, बट आप आइडेंटिफाई करो कि आपका क्या मिस्टेक था, उस पर इंप्रूवमेंट करो। हर स्टूडेंट अपने जर्नी में मिस्टेक करता है, इनफैक्ट जो पास होता है वो भी मिस्टेक करता है, जिसको ऑल इंडिया रैंक आता है वो भी मिस्टेक करता है, बट वो निकल जाते हैं, उनका एग्जाम क्लियर हो जाता है क्योंकि वो मिस्टेक इतना सिग्निफिकेंट नहीं होता जिसकी वजह से वो फेल हो जाए, इसलिए वो क्लियर कर जाते हैं। बट अगर आपका क्लियर नहीं हुआ है तो हंड्रेड परसेंट आपको भी पता होगा कि डीप डाउन की कुछ ना कुछ तो गलत हुआ होगा, रिविजन नहीं किया होगा, राइटिंग प्रैक्टिस नहीं किया है, मॉड्यूल से नहीं पढ़ा है, प्रोफेसर के नोट से पढ़ लिया है, अच्छे से आपने पूरा सिलेबस नहीं कवर किया, बहुत सारी मिस्टेक्स हो सकती है। तो वही आपको आइडेंटिफाई करना है और वही एरियाज में आपको काम करके वापस कम बैक करना है दिसंबर एग्जाम्स में। इसके साथ साथ आपका जो मार्कशीट है उसमें फेल देख के उसको साइड में मत रख दो, उसमें से आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा। उसको इवेल्युएट करो कि आपका किसमें किस रीजन की वजह से आप फेल हुए हो। मतलब हो सकता है आप एग्रीगेट में आपका टोटल नहीं हो रहा है, अगर एग्रीगेट में टोटल नहीं हो रहा है इसका मतलब कि आपका कंसेप्ट क्लियर है, बट आपको और थोड़ा रिवीजन करना है, राइटिंग प्रैक्टिस करना है, उसके बाद मोस्ट प्रोबेबली हो जाना चाहिए क्लियर। बट अगर आपका इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स में कम मार्क्स आ रहा है, मतलब दस पंद्रह पाँच दस ऐसे मार्क्स आ रहे हैं, तो आपका कंसेप्चुअल क्लैरिटी लैक कर रहा है। या फिर सपोज आपका हर सब्जेक्ट में थर्टी फाइव टू फोर्टी के बीच में है, तो मतलब आपका कंसेप्ट क्लैरिटी है, बट आपको और थोड़ा खुद को पुश करना पड़ेगा, इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स में आपको इंप्रूवमेंट करना पड़ेगा। ऐसे मल्टीपल सिनेरियो हो सकता है, वो आपको आपके जो आपका जो मार्कशीट है उसमें से आपको देख के इवेल्युएट करना पड़ेगा। जो नेक्स्ट स्टेप आपको लेना है वो ये है कि आपको इमीडिएटली आरटीआई से आपका आंसर कॉपी मंगवाना है, क्योंकि क्या होगा जब आरटीआई से आपका आंसर कॉपी आएगा तो आप चेक कर पाओगे इंडिविजुअली। मतलब सपोज कोई पेपर था उसमें आपको लग रहा था कि हंड्रेड में से फिफ्टी आएगा या फोर्टी फाइव आएगा, बट उसमें आपको थर्टी फाइव आया है, तो वो दस मार्क जो कट हुआ है, मतलब जो आपका एक्सपेक्टेशन था उससे जितने कम मार्क्स आए वो कहाँ पे कट हुए वो आप देख सकते हो। सेकंड, इंडिविजुअल आंसर्स आपको देखने की जो आंसर में आपको लग रहा था कि मेरे को यहाँ पे पाँच में से चार आने चाहिए थे, वहाँ पे एक या दो मार्क्स दिया है तो वो मार्क्स कट क्यों है, मतलब क्या रीज़न है जिसके वजह से वो मार्क्स कट हुए है। तो ऐसे आपका अगर आरटीआई से आंसर कॉपी हाथ में आएगा आपके, तो आप बहुत कुछ चेक कर पाओगे, समझ पाओगे कि इंस्टीट्यूट का एक्सपेक्टेशन क्या था और आपने क्या वहाँ पे लिखा था और क्यों आपको कम मार्क्स मिले हैं। नेक्स्ट है आपको एक कमबैक प्लान बनाना है, मतलब जो नेक्स्ट थ्री टू फोर मंथ्स है दिसंबर तक, उसमें आप एग्जैक्टली कौन से मंथ में क्या करने वाले हो, आपका टारगेट कैसे कंप्लीट करने वाले हो, उसको आप बोलते हैं कमबैक प्लान, कि कैसे फेलियर से निकल के आपको कमबैक करना है और आपको दिसंबर एग्जाम्स में पास होना है। तो ये video के बाद कमबैक प्लान वाला video भी आ जाएगा बहुत जल्द इसी वीक में, तो वो आप देख लेना। उसमें आपको मैं बता दूंगा कि कौन सी कौन सी चीज़ें आपको करनी है इन द अपकमिंग मंथ्स, जो करके आप इंश्योर कर सको कि दिसंबर में आपका एग्जाम्स क्लियर हो जाए। तो बहुत जल्द हम वापस मिलेंगे न्यू video में जो होगा कमबैक प्लान को लेके। अगर आपका रिजल्ट के रिलेटेड और भी कोई क्वेश्चन है तो मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं आपको वहाँ पे रिप्लाई कर दूंगा। अगर video अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर देना और thank you very much for watching.